Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको सेवन ईयर baby के लिए pajami बनाना सिखाते हैं, जिसके लिए ये हमने डेढ़ मीटर कपड़ा लिया है, एक मीटर और आधा मीटर। हमने इस कपड़े को डबल करके रखा हुआ है। फ्रेंड्स, हमने इसकी Frock भी अपनी पिछली वीडियो में बताई है, जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। ये उसके साथ हम चूड़ी की pajami बना रहे हैं, रेब की। ये देखिए, ये बिना थैला किए हम pajami बना रहे हैं। इसमें सिर्फ एक जोड़ आता है और वो भी ऊपर की तरफ आता है, नीचे की तरफ कोई जोड़ नहीं आता है। सबसे पहले फ्रेंड्स, आप baby की मोहरी माप लीजिए एड़ी पर से। जितनी भी आपकी baby की एड़ी हो उससे एक इंच फालतू रख लेते हैं। यहाँ पर हम चार इंच ये नीचे की तरफ से काट रहे हैं। अब हम इसका जहाँ से हमने मोहरी का नीचे की तरफ से निशान लगाया है उससे लंबाई माप लेते हैं। ये हम इसकी पूरी लेंथ फोर्टी इंच कर रहे हैं क्योंकि इसमें चूड़ियाँ आएंगी। यहाँ से हम निशान लगा लेते हैं इस पर फोर्टी इंच का, और ये चौड़ाई में हमें बारह इंच का लगाना है इस पर निशान। ये देखिए, इस तरीके से हमें निशान लगा लेना है और यहाँ पर भी निशान लगा लेना है। ये आसन हमें बारह इंच का रखना है। ये देखिए, यहाँ तक हमने आसन रख लिया है। अब हमें इसमें नीचे की तरफ से इस तरीके से गोलाई कर देनी है और इस निशान को हमें नीचे तक मोहरी तक मिला देना है। ये पाँच इंच की हमें चौड़ाई रखनी है। आप इसको थोड़ी सी ज़्यादा भी रख सकते हैं अपने baby के हिसाब से। ये हम नॉर्मल baby के लिए बना रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आपको अपनी baby के पैर का माप ज़रूर ले लेना है जब आप ये pajami बनाएं, जिससे आपकी baby के ये टाइट ना हो। अगर आपकी pajami लूज़ हो जाती है तो आप थोड़ी सी उसको और टाइट कर सकती हैं। ये देखिए, यहाँ से हमारा निशान लग गया है। अब हम दो इंच का इस तरीके से अंदर की तरफ को लेते हैं। ये आसन का हम हिस्सा दो इंच का अंदर की तरफ को लेते हैं क्योंकि हमें इस तरीके से इसमें गोलाई करनी है। ये देखिए, नीचे से हमने इसमें शेप में गोलाई कर दी है इसकी। जिस तरीके से हम प्लाजो वगैरह में गोलाई कर देते हैं, इसी तरीके से हमने इसमें आसन में गोलाई कर दी है। अब हम इसको काट लेते हैं। सबसे पहले नीचे की तरफ से मोहरी काटते हैं, उसके बाद हमें साइड में से काट लेना है।
ये देखिए, यहाँ तक हमने काट ली है। अब ये हमारा आसन आ गया है। आसन में हमने गोलाई कर दी है। इस तरीके से गोलाई में ही हमें काटना है, जिस तरीके से हमने इसमें निशान लगाया है। ये देख सकते हैं आप, कितनी प्यारी सी हमारी pajami कट गई है। इसमें सिर्फ यहाँ पर ये एक जोड़ आया है इस जगह। अब हमारा जो नीचे की तरफ का बचा हुआ कपड़ा है, ये देखिए सिर्फ ये जोड़ हमारा इसमें आया है। यहाँ से ये हमारा जुड़ा हुआ हिस्सा है, इसको काट कर हम अलग-अलग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये pajami बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप इसको डेढ़ मीटर कपड़े में आराम से बचा बना सकती हैं घर पर ही। इस तरीके से हमें ये जोड़ डाल देना है। इसको सबसे पहले मिलाकर यहाँ से रखना है, फिर अपना ये दूसरा हिस्सा उठाना है और इसके ऊपर रख देना है। मोहरी से मिलाते हुए इस तरीके से नीचे का हिस्सा मिला लेते हैं। इससे हमें ये पता चल जाता है कि हमें जोड़ कहाँ तक काटना है। ये बिल्कुल बराबर बैठता है कट कर। इस तरीके से अगर हम काटते हैं तो ये इसका नीचे का हिस्सा हो गया है। अब ये यहाँ से आसन पर से काट लेते हैं हम इसके बराबर आसन के। अब ये यहाँ से हमें काट कर अलग कर लेना है। फ्रेंड्स, आप रेब की pajami काट कर उसका बचा हुआ कपड़ा फ्रॉक में भी लगा सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमारे ये जोड़ दोनों कट कर तैयार हो गए हैं। इसमें हमें और कहीं पर जोड़ नहीं डालना है, सिर्फ इतना सा ही जोड़ हमारा ऊपर की तरफ आता है। ये हमने ट्वेंटी इंच की लास्टिक ली है। लास्टिक को भी आप अपनी बेबी के हिसाब से रख सकती हैं। ये देखिए, ये जो चौड़ा वाला हिस्सा है जोड़ का, ये हमें यहाँ पर मिलाकर रखना है। हमें एक जोड़ नीचे की तरफ रखना है लगाते हुए और एक जोड़ ऊपर की तरफ रखना है। इससे हमारे दोनों जोड़ आमने सामने आ जाते हैं, एक पीछे और एक आगे नहीं आता है। जोड़ पर हम इस तरीके से रखकर सिलाई लगा लेते हैं। दोनों जोड़ फ्रेंड्स हमें इसी तरीके से जोड़कर तैयार कर लेने हैं। ये देखिए, ये हमारी जोड़ पर सिलाई लग गई है। एक जोड़ हमारा लगकर तैयार हो गया है। अब ये हमारा दूसरा मोहरी है, इसको जोड़ कर हम ऊपर की तरफ रखते हैं। एक जोड़ हमने नीचे की तरफ रखा था, इस तरीके से रखते हुए हमारे दोनों जोड़ सामने की तरफ ही आएँगे, आमने सामने आ जाते हैं बिल्कुल बराबर।
ये देखिए, ये इस जोड़ को भी हमें सिलाई लगाकर तैयार कर लेना है। इस तरीके से ये हमारा जोड़ बैठ जाता है। अब हमें नीचे की मोहरी लेनी है और मोहरी को आधा इंच अंदर की तरफ को करते हुए इस पर सिलाई लगा लेनी है। अंदर की तरफ को हमें थोड़ा थोड़ा सा कपड़ा कर लेना है, कहीं से भी हमारा कपड़ा निकलना नहीं चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम मोहरी पर थोड़ी सी खींच कर सिलाई लगाते हैं क्योंकि ये नीचे से रेम में है। अगर हम खींच कर सिलाई नहीं लगाएंगे तो ये चटक जाएगी, हमारी सिलाई बीच में से टूट जाती है, इसलिए हम इसको खींच कर लगाते हैं। अब ये हमारा आसन है, दोनों मोहरी पर हमने सिलाई लगा ली है। आसन पर हम अंदर की तरफ एक सिलाई लगाते हैं। ये हमें ऊपर की तरफ भी इसके आसन पर सिलाई लगानी है ताकि ये पजामी जल्दी से आसन पर से खुले नहीं। फ्रेंड्स, ये फुल रेब की पजामी हमारी हो गई है, इसलिए हमें इसकी हर सिलाई थोड़ी सी खींच कर लगानी है। ये कपड़ा हम इसके नीचे कर लेते हैं जो सिलाई का आया है हमारा नीचे की तरफ का, और इसके ऊपर हमें हल्की सी खींच कर ही सिलाई लगानी है। दो सिलाई हमें इसके ऊपर लगानी है, जिस तरीके से हम प्लाजो में लगाते हैं ऊपर की तरफ आसन पर सिलाई, इससे हमारी ये सेट हो जाती है बहुत अच्छी तरीके से, जल्दी से खुलती नहीं है और इसका लुक बहुत ज़्यादा प्यारा आ जाता है। ये देखिए, दो सिलाई इसमें लग चुकी हैं। अब हमें दूसरा आसन तैयार कर लेना है। इसी तरीके से एक सिलाई अंदर की तरफ लगानी है और दो सिलाई ऊपर की तरफ लगानी है। ये दूसरे आसन को हमें ऐसे मिला लेना है और यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेनी है। आसन पर हमने सिलाई लगा ली है। अब हम अपनी मोहरी को इस तरीके से मिला लेते हैं और इस पर फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। यहाँ की सिलाई भी फ्रेंड्स हमें हल्का सा कपड़ा खींच कर लगानी है क्योंकि ये रेब है, रेब में सिलाई चटक जाती है अगर हम खींच कर नहीं लगाते हैं। हल्का हल्का सा ही हमें खींचना है। आप एक सिलाई लगाने के बाद बेबी को पहना कर देख लीजिए, अगर ये थोड़ी और लूज़ होती है तो इसके बराबर में हम एक सिलाई और लगा देते हैं। ये देखिए, खींचते हुए हमें दोनों सिलाई लगाकर तैयार कर लेना है अपनी पजामी को।
अब हमें ये सिलाई दूसरी तरफ ले जानी है और दूसरी तरफ की मोहरी पर भी हमें इसी तरीके से सिलाई लगाकर तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, हमें साइड में दो सिलाई लगानी है। देखिए, हम थोड़ा सा खींचते हुए सिलाई को लगा रहे हैं। अब हम नीचे की तरफ से पक्का कर लेते हैं इसको और इसको पलट लेते हैं और दूसरी सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, आप एक बार अपनी बेबी को इतनी सी कर मोहरी पहना कर देख लीजिए, ये लूज़ तो नहीं है, नहीं तो फिटिंग की एक सिलाई और इसके बराबर में हम लगा देते हैं। अब हमें नेफा मोड़ना है। लास्टिक से थोड़ा सा चौड़ा हम नेफा मोड़ते हैं, इसे माप लेते हैं लास्टिक से और उससे थोड़ा सा चौड़ा हमें नेफा मोड़ना है ताकि इसमें लास्टिक आराम से आ जाए। यहाँ से हमें नेफे को खींचना नहीं है, यहाँ से हमें ढीला छोड़ते हुए इसके ऊपर सिलाई लगानी है नेफे पर, नहीं तो इसका कपड़ा बढ़ जाएगा और नेफा सही नहीं मुड़ेगा। ये देखिए, पूरा नेफा हमें अंदर की तरफ को सिलाई करते हुए इसी तरीके से मोड़कर तैयार कर लेना है। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से हमारा नेफा मुड़ गया है। फ्रेंड्स, हम इसमें थोड़ा सा हिस्सा छोड़ देते हैं दो इंच का लास्टिक पिरोने के लिए। अब हम लास्टिक को पिन में पिरो लेते हैं और इस तरीके से अंदर की तरफ को कर देते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी कितनी अच्छी तरीके से इसमें लास्टिक पिर गई है। अब हम इसका ये सिरा इधर निकाल लेते हैं और इसको मिला लेते हैं लास्टिक को, और इसको मिलाकर एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इस पर पक्की सिलाई लगा देते हैं। दो तीन सिलाई यहाँ पर हमें लगानी है, खींच कर सेट कर देते हैं। ये खुला हुआ हिस्सा है हमारा, इस पर हम सिलाई लगा लेते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारी पजामी कितनी प्यारी सी बनकर तैयार हो गई है। इसकी मोहरी भी कितनी फिट बैठी है। ये देखिए, यहाँ पर इसमें चूड़ी पड़ जाएंगी और ये नीचे का हिस्सा है। इस तरीके से पहनकर इसमें चूड़ियाँ पड़ जाती हैं। ये कहीं से भी बेबी के खुलेगी नहीं, क्योंकि हमने इसकी cutting बहुत अच्छी तरीके से दूसरी तरीके से की है। इसका आसन भी बहुत अच्छा बैठ गया है। हमने इसके साथ एक फ़्रॉक बनाई है, फ़्रॉक के साथ ये pajami बनाई है। ये देखिए, ये फ़्रॉक बनाई है, इसकी स्लीव्स में भी हमने लास्टिक लगाई हुई है और ये नोट वाला हमने गला बनाया है। फ्रंट से ये ओपन है, इसमें हमने आई हुक और बटन कर दिए हैं। बहुत ही प्यारी सी ये पूरी ड्रेस बनकर तैयार हो गई है। ये सेवन ईयर baby के लिए है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा इस Frock का लुक आ गया है। इसी के साथ की हमने ये pajami बनाई है। आप दूसरी तरीके से भी ये दूसरे कलर की भी pajami frock के साथ बना सकते हैं।
पूरी ड्रेस की वीडियो हमने डाली हुई है अपने चैनल पर। फ्रॉक का लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और प्यारे प्यारे से डिज़ाइन लेकर आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।